हे गाइस व्हाट्स अप अस्सलाम वालेकुम मैं हूं हमज़ा सादिक और आज हम करने वाले हैं रिंग लाइट का एक छोटा सा रिव्यू और रिंग लाइट के बारे में बात कि रिंग लाइट आपके लिए सूटेबल है नहीं है, आपको स्टूडियो लाइटिंग का सब्सटीट्यूट दे सकती है या नहीं दे सकती है और जो अपकमिंग यूट्यूबर्स हैं या टिकटॉकर्स हैं या कोई भी है जो सस्ता सोल्यूशन ढूंढ रहा है लाइटिंग के लिए, उसके लिए क्या ये सूटेबल है कि नहीं है। तो पहले वीडियो को स्टार्ट करते हैं, रिंग लाइट की वीडियो टेस्ट कर लेते हैं। वीडियो टेस्ट हम दो तरीके से करेंगे, एक होगा मोबाइल से, एक होगा कैमरे से। मोबाइल से फ्रंट कैम से भी करेंगे, बैक कैम से भी करेंगे और फिर प्रॉपर DSLR कैमरे से कर लेंगे ताकि आइडिया हो जाए कि आपको क्या रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। उसके अलावा बात कर लेंगे इसकी प्राइस की, ठीक है। उसके अलावा बात कर लेंगे कि इसमें क्या वैरायटीज़ आपको देखने को मिल जाती हैं और मतलब कितना अच्छा इनका सीन है, कितना बुरा इनका सीन है। तो या वीडियो को स्टार्ट करते हैं और रिंग लाइट के बारे में बात करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये है रिंग लाइट जो कि है 26 सेंटीमीटर वाले साइज़ में। इसे छोटी सिर्फ एक साइज़ अवेलेबल होता है जो कि होता है वो सेल्फी रिंग लाइट वाला। तो I wouldn't prefer to go for that, वो किसी काम की नहीं है। मिनिमम यही होनी चाहिए। तो ये आती है, आ, वैसे भी ऑप्शनल है लेकिन ये सात फुट के स्टैंड के साथ आती है। तो ये स्टैंड आपको इसके साथ मिल जाता है, उसके साथ इसका रिमोट मिल जाता है जो कि आपको नज़र आ रहा होगा। तो ये इसका रिमोट है, ठीक है। ये इससे सारी इसकी सेटिंग कंट्रोल होती है। इसमें जो इसका ये प्लस माइनस के बटन है, इनसे लाइट तेज़ और हल्की हो जाती है और इससे जो है कलर चेंज हो सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं ये कलर चेंज हो जाएंगे। ये कोल्डिश वाइट है, सॉरी ये कोल्डिश वाइट है, ये वार्मिश वाइट है और ये सिंपल वाइट है। तो ये आपके पास कलर मौजूद हैं। उसके बाद आप ब्राइटनेस कम ज़्यादा कर सकते हैं और जिस तरह आपको मतलब सूट करती है, ठीक है। और फिर आप बंद कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सीन है। और ये लगती है अडेप्टर में, किसी भी आपके चार्जिंग अडेप्टर में जिसमें यूएसबी लग सके आप उसमें लगा दें, ठीक है। तो अब विदाउट फर्दर अडू आपको इसका वीडियो टेस्ट करके दिखा देते हैं ताकि आपको इस चीज़ का आइडिया हो जाए कि इसका क्या सीन है, ठीक है। पहले हम इसका करते हैं सेल्फी टेस्ट, फिर हम इसका करेंगे बैक कैमरे से टेस्ट और उसके बाद हम कर लेते हैं इसका DSLR कैमरे से टेस्ट। आ, इसका हम ये भी करेंगे कि हम विद लाइट यानी विद विद बैकग्राउंड लाइट जो कमरे की फिल लाइट होती है उसके साथ भी कर लेंगे और विदाउट लाइट भी कर लेंगे। और इसके बारे में ये भी बता दूंगा कि ये फोकस लाइट के तौर पे काम कर सकती है या ये फिल लाइट के तौर पे काम करेगी या मतलब ये किस तरह से काम करेगी। तो या I tell you that. बाकी करते हैं, इसको स्टार्ट करते हैं। सो या सबसे पहले मैं आपको सेल्फी कैम का इससे जो है ना वीडियो टेस्ट करके दिखा देता हूँ। मैं सबसे पहले ये प्रेफर कर लूँगा कि आप ग्लासेस अगर यूज़ करें तो ग्लासेस अगर आप डायरेक्टली शूट करना चाह रहे हैं सामने से तो ग्लासेस उतार लें, बिकॉज़ ग्लासेस की वजह से ना ये आप देख सकते हैं ये लाइट शो हो रही है। तो अगर आप ग्लासेस उतार लेंगे तो ये मसला हल हो जाएगा, या अगर आप ग्लासेस लगा के करना चाह रहे हैं तो आपको ये एक रिंग लाइट फिर साइड वाले एंगल पे जिस तरह के ये देखते हैं यहाँ पे यहाँ पे प्लेस करनी पड़ेगी, फिर एक तरफ से लाइट पड़ेगी, फिर दूसरी तरफ से आपको एक और लाइट रखनी पड़ेगी। तो that would have to balance it out. लेकिन फ़िलहाल ये सीन है, तो आ, मैं अब ग्लासेस उतार दूंगा और फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि ये वीडियो टेस्ट इसका किस तरह से काम करता है। सही है। तो ये मैंने अब अपने आप को लाइक कैमरे को जो है फ्रंट कैम से सेल्फी के तौर पे वीडियो कैम को मैंने आगे रख लिया दरमियान में रिंग लाइट में। आप रिजल्ट देख देख सकते हैं। ये Xiaomi का Poco X3 है, तो इसका फ्रंट कैमरा मतलब ठीक ठाक अच्छा है। तो ये आप देख सकते हैं रिजल्ट्स। अब मैं जो कमरे की लाइट है वो मैं ऑफ़ करने लगा हूँ ताकि आपको इस चीज़ से आइडिया हो जाए कि ये क्या सीन है इसका। तो जिस तरह के आप देख सकते हैं रिजल्ट्स आर प्रीटी गुड। अगर आप ग्लासेस नहीं यूज़ करते तो आपको बड़े अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिल जाएंगे। आ, अब मैं आपको लाइटिंग चेंज करके भी दिखा देता हूँ इसका जो रिमोट है। ये आप देख सकते हैं इसमें रिंग लाइट आपको नज़र भी आ रही है। खैर, तो अब मैं इसकी लाइटिंग चेंज कर देता हूँ। ये ब्लू हो गई, ब्लूइश वाइट जो हो जाता है, ये वार्मिश वाइट है, ये सिंपल वाइट है। तो जिस तरह आपको सूट करता है आप उस तरह से मतलब अपना सेटअप कर सकते हैं। ये लाइट फुल तेज़ कर दी है मैंने अब, और ये वार्मिश लाइट अब फुल तेज़ है, और ये जो है प्योर वाइट है, फुल तेज़ है। तो 26 सेंटीमीटर वाली ये लाइट है, तो इसका आप ये रिजल्ट्स देख सकते हैं। ये फ्रंट कैम के रिजल्ट्स हैं। इसके बाद अब इसको स्विच करते हैं बैक कैम पे। अगर तो ये बैक कैम पे स्विच हो चुका है और उम्मीद है लाइक मतलब आई होप कि आपको सही तरह नज़र आ रहा होगा। तो अभी ये प्योर वाइट पे गेस सेट है, तो ये फुल सेटिंग पे थी, अब मैंने लो कर दिया है, तो अब ये फुल लो है। अब फुल लो पे ये ब्लूइश वाइट है, ये वार्मिश वाइट है, ये प्योर वाइट है। अब अगर अब इसको मैं तेज़ करके दिखा दूँ आपको, ये फुल स्ट्रेंथ में है और इसका ये सीन है, और इसके बाद ये वार्मिश वाइट और ये प्योर वाइट। ठीक है। तो उम्मीद आपको इससे मतलब कुछ आइडिया हो गया होगा कि आप अगर मतलब आपके ठीक ठाक कैमरा अगर मिड रेंज का भी मोबाइल है तो आप उसे अच्छी खासी लाइक वीडियो शूट कर सकते हैं या पिक्चर्स बना सकते हैं रिंग लाइट में, प्रोवाइडेड के मतलब आपके पास सेटअप सही हो। ठीक है। तो ऊपर से ग्लासेस का इशू आता है, ग्लासेस के इशू की वजह से आपको फिर मतलब साइड एंगल से शूट करनी पड़ती है, लाइक मतलब साइड एंगल पे रिंग लाइट लगानी पड़ती है और फिर दूसरी साइड पे एक और रिंग लाइट लगानी पड़ती है टू फिल इट। ठीक है, एक फोकस लाइट एक फिल लाइट, तो वो भी सही थी ना। ठीक है, तो आई गेस आपको अभी तक कुछ आइडिया हो गया होगा। तो अभी मैं आपको DSLR कैमरे की फुटेज दिखा देता हूँ ताकि उससे भी फिर सही आइडिया हो जाए। तो ये है DSLR से वीडियो टेस्ट। आ, आपको मतलब शायद नज़र आ रही हो, अगर एंगल इतना वाइड है इसका तो आपको रिंग लाइट भी नज़र आ रही होगी, वरना सिर्फ मेरा फेस नज़र आ रहा होगा। तो ये DSLR video, ये DSLR से बना रहा हूँ, Nikon D thirty three hundred है मेरे पास, तो इससे मैं बना रहा हूँ। और जिस तरह के आप देख सकते हैं रिजल्ट्स आपके सामने हैं। इसका भी मैं आपको रिमोट चेंज करके बता देता हूँ।
अच्छा तो ये सीन है, ये लाइट चेंज हो रही हैं, ठीक है, और ये मैं अब आपको फुल करके दिखा देता हूँ। I like warm light a lot warm का अच्छा इफेक्ट पड़ता है तो वार्म के साथ मैं आपको फोकस करके दिखा देता हूँ। आपको आइडिया हो जाएगा कि मतलब how D S L R works D S L R के साथ ये रिंग लाइट सही काम करती है कि नहीं studio लाइट का सब्सटीट्यूट दे सकती है या नहीं। तो ये अब बैकग्राउंड में देखें लाइट ऑन हो गई है। तो अभी मैं दोबारा फोकस कर लेता हूँ। तो आप ये देख सकते हैं मतलब इससे काफ़ी मेजर फ़र्क पड़ता है। इनफैक्ट मेरी रिसेंट videos में मैं आपको दो तीन videos के मतलब इसमें सीन ऐड कर देता हूँ, जहाँ मैं आपको दिखा दूँगा विद रिंग लाइट क्या सीन है और विदाउट रिंग लाइट क्या सीन है, ताकि आपको मज़ीद आइडिया हो जाए कि मतलब रिंग लाइट यूज़फुल है या नहीं है। तो अगर बात कर लें रिंग लाइट की हम प्राइस की तो ये आपको 1800, 1900, इवन 16 1700 में भी देखने को मिल जाती है विद सेवन फीट का स्टैंड। सेवन फीट के स्टैंड के बगैर तो ये यूज़लेस है बिकॉज आपको कहीं ना कहीं किसी स्टैंड पे तो लगानी पड़ेगी। तो सबसे पहले आपको इसका स्टैंड चाहिए होगा। स्टैंड के साथ आपको ये जो 26 सेंटीमीटर वाली ये जो मेरे पास है ये आपको मिल जाएगी सोलह सत्रह सौ अठारह सौ उन्नीस सौ दो हज़ार depending on where you are. इसकी प्राइसेस और ऊपर भी जाती हैं। आप 26 सेंटीमीटर वाली अगर ले रहे हैं तो आ, मतलब इस प्राइस में ही ठीक रहती हैं। अगर आप इससे भी बड़ी राइड लेना चाह रहे हैं, अगर आपको ज़्यादा ज़रूरत है या अगर आप प्रॉपर मतलब सब्सटीट्यूट चाह रहे हैं, थोड़ा सा एक्सपेंसिव अफोर्ड कर सकते हैं, तो आप इससे भी महंगी ले सकते हैं। आपको अट्ठाईस सेंटीमीटर, बत्तीस सेंटीमीटर, इवन छियालीस सेंटीमीटर में देखने को मिल जाती हैं। ऑब्वियसली उनका इम्पैक्ट फिर ज़्यादा होता है, लेकिन मेरे पास जो है सबसे बेस वाली है छब्बीस सेंटीमीटर वाली। इससे छोटी सिर्फ एक होती है, वो सेल्फी लाइट होती है, आ, वो नहीं लेनी, वो किसी काम की नहीं है। तो या आई थिंक वो बीस सेंटीमीटर होगी, I don't really know about. इसके अलावा अगर आप हाँ अगर आप ग्लासेस के साथ शूट करें तो मैं ऑलरेडी ये चीज़ बता चुका हूँ कि आपको लाइट थोड़े से साइड एंगल से लगानी पड़ेगी ताकि ग्लासेस में रिफ्लेक्शन शो ना हो। तो अगर आप वो ग्लासेस वाले हैं तो आप मेरी तरह हैं तो आपको फिर मतलब साइड एंगल से रख के और एक और साइड एंगल से दूसरी लाइट रख के करना पड़ेगा। अनफॉर्चुनेटली मेरे पास इस वक्त एक ही है तो मैं एक से ही काम चला रहा हूँ। काम एक से भी चल जाता है। मतलब आपके फिल लाइट होनी चाहिए, रूम फिल हुआ होना चाहिए, बिल्कुल अंधेरा ना हो। अंधेरे वाली भी फुटेज आपको नज़र आ रही होगी। हाँ डेफिनेटली अगर आप बात करें सब्सटीट्यूट की या सस्ते जुगाड़ की तो ये अच्छा सस्ता जुगाड़ है, स्पेशली अगर आपके पास कैमरा है ऑलरेडी, इवन DSLR जो बेसिक DSLR होते हैं सस्ते सस्ते भी, अगर आपके पास वो भी है जो वीडियो शूट कर सकता है तो उसके लिए आपके बहुत बहुत अच्छा अफोर्डेबल ये आ, मतलब सोल्यूशन है, जुगाड़ है। लेकिन अगर आपके पास कैमरा नहीं है, मोबाइल है, मोबाइल से अगर आप रिंग लाइट से शूट करें तो अच्छे रिजल्ट्स आपको देखने को मिल सकते हैं, लेकिन बुरे भी देखने को मिल सकते हैं। तो depending on which phone you have और मतलब आप किस तरह से उसको मैनिपुलेट करके सेटअप करते हैं तो आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिल सकते हैं, but that's entirely up to you. So यार this was it from my side. Like और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। कमेंट अगर आपके कोई सवाल आते हैं तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।